Hello friends, I am consultant optometrist Shivani Sharma. आज मैं आप लोगों के साथ Presbyopia डिस्कस करने वाली हूँ। सबसे पहले तो Presbyopia होता क्या है? Presbyopia हमारा एक एजिंग प्रोसेस है। आफ्टर फोर्टी जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती जाती है वैसे वैसे हमारे Near की देखने की जो क्षमता होती है, पावर होती है, वो कम होती जाती है। जैसे कि सुई में धागा डालना, नज़दीक की चीज़ें पढ़ना लिखना, सिलाई कढ़ाई करना, ये सब चीज़ों में पेशेंट को डिफ़िकल्टीज आती हैं, जिसको ये Presbyopia कहते हैं। ये एक एजिंग प्रोसेस के थ्रू होता है। Presbyopia के रीज़न क्या होते हैं? Presbyopia में ये होता है कि जो हमारा लेंस है वो एक जोन्यूल्स से अटैच होता है, जोन्यूल्स के थ्रू वो अपनी जगह पे प्लेस होता है। जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती जाती है, जैसे हमारे बाल सफ़ेद होते हैं, चेहरे पे झुर्रियाँ आती हैं, वैसे ही उस लेंस के जो जोन्यूल्स होते हैं उनकी इलास्टिसिटी कम होती जाती है, जिससे फिर हमें नज़दीक की चीज़ें देखने में, पढ़ने में, सिलाई कढ़ाई बुनाई करने में प्रॉब्लम आती है। इसी एजिंग प्रोसेस को हम Presbyopia कहते हैं। अब जैसे कि मैंने बताया कि ये एक एजिंग प्रोसेस होता है, तो व्हाट अबाउट द एज? तो जैसे जैसे हमारी एज 35, 38 या 40 क्रॉस करती है, ये एजिंग प्रोसेस हमारा शुरू हो जाता है, जिससे हमको नज़दीक में देखने में दिक्कत आने लगती है। Presbyopia में होता क्या, बहुत से पेशेंट को ये मिथ होता है कि उनको दूर का साफ दिख रहा है, नज़दीक का नहीं दिख रहा है, तो सिर्फ उनके नज़दीक के नंबर हैं, या फिर उनको दूर का देखने में दिक्कत हो रही है इसलिए नज़दीक के नंबर हैं, या फिर उनको प्लस के नंबर हैं इसलिए उनको नज़दीक में दिक्कत हो रही है। ऐसा नहीं होता है। हाँ, ये ज़रूर है कि जिनके माइनस के नंबर होते हैं, जो हाई मायोपिक पेशेंट होते हैं, उनको जो ये नज़दीक में देखने की दिक्कत होती है ये थोड़ा लेट से होती है। वो अपना चश्मा उतार कर थोड़ा ऑब्जेक्ट को पास करके पढ़ लेते हैं, तो इसलिए उनको Presbyopia में नज़दीक के लिए चश्मे की ज़रूरत नहीं होती है। मगर जिनके प्लस के नंबर होते हैं दूर के लिए भी, उनको Presbyopia में नज़दीक के लिए चश्मा लगाने की ज़रूरत होती है। अब आते हैं करेक्शन पे कि Presbyopia को हम करेक्ट कैसे करते हैं। तो Presbyopia को करेक्ट करने के लिए हम आफ्टर फोर्टी जब देखते हैं पेशेंट की नीड जैसी है, पेशेंट की एज क्या है, उसके अकॉर्डिंग फिर हम उसको नंबर देना स्टार्ट करते हैं। प्लस वन से ये नंबर स्टार्ट होते हैं और जब धीरे धीरे वो साल, दो साल, तीन साल पे धीरे धीरे बढ़ते जाते हैं। जब पेशेंट की एज 65 हो जाती है तो ये नंबर जाके प्लस टू पॉइंट सेवन फाइव पे जाकर स्टेबल हो जाते हैं। उसके बाद ये नंबर धीरे धीरे आगे नहीं बढ़ते हैं। अगर पेशेंट का मोनोफोकल कैटरेक्ट सर्जरी हुई है तो फिर प्लस टू पॉइंट फाइव हो, चाहे छोटा बच्चा हो या फिर बड़े एज के लोग हों, उनको प्लस टू पॉइंट फाइव Near के लिए लगाना ही पड़ता है। और अगर पेशेंट की कैटरेक्ट सर्जरी हुई है विथ मल्टीफोकल या ट्राईफोकल, तो उसको फिर नज़दीक और दूर दोनों के लिए चश्मा लगाने की ज़रूरत नहीं होती, फिर उनका Presbyopia करेक्शन भी हो चुका होता है। सो आई होप फ्रेंड्स आपको ये पता चल गया होगा कि Presbyopia क्या है, इसके क्या कॉज होते हैं, क्या रीज़न होता है और इसका करेक्शन कैसे होता है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट सब्जेक्ट्स के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, नमस्कार।